Hello friends, welcome to my channel तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे और ऐसे दो वर्ड जो फिजिकल फिट्टेस में most commonly use होते हैं बट लोगों को इसका exact मतलब या complete मतलब नहीं पता होता है इसमें पहला वर्ड है strength training और दूसरा वर्ड है hypertrophy training तो पहला जो strength training है इसका basically मतलब होता है ऐसी training जिसमें आपका focus हो आपकी muscles की strength बढ़ाने के लिए इसमें आप थोड़ा heavy weight यूज करते हैं और आपका wrap range होता है 4-6 reps और इसमें basically compound exercise यूज होती है जैसे हो कि आपका squats, deadlift, bench press, pull-up और military press जिसमें आपका पूरा focus होगा कि आपकी muscles है उसकी power या strength कैसे बढ़े इसका as byproduct जरूर होता है कि आपकी muscles की growth होती है साथ में but mainly focus आपका होता है कि आपकी muscles की strength या power कैसे बढ़े दूसरा जो word है hypertrophy training इसका जो main aim होता है वो आपकी muscles का size या muscles का shape develop करने में बढ़ाने में इसमें इसका जो byproduct होता है जरूर थोड़ा आपकी strength बढ़ती है इससे आपका main focus होगा कि आपकी muscles की size कैसे बढ़े इसमें आपका रेप रेंज जो रहता है वो 8-12 रेप रहता है और बीच में जो आपका rest time रहता है वो 1-2 minutes रहता है और इसमें आपका focus रहेगा compound के साथ साथ isolation exercise में जैसे bicep curl हो गया dumbbell lateral raise हो गया dumbbell front raise हो गया जो ऐसे आपके muscles को isolate करें आला गला क्रीन करने में help परें तो इसमें आपका focus होगा आपकी hypertrophy training में और रेप रेंज जैसे में बना वह ने बता है कि 8-12 रहेगा rest time hypertrophy में रहेगा आपका 1-2-2 minutes और strength training में आपका थोड़ा heavy weight यूज करेंगे आपका rep range रहेगा 4-6 reps और आपका rest time रहेगा 2-3 minutes strength training में rep कम weight heavy rest जादा और hypertrophy training में moderate weight रहेगा 12 reps तक जाएंगे और आपका time थोड़ा कम रहेगा 1-2 minutes का rest रहेगा that's all thank you